ये देखिए गाइस, आज हम बनाने जा रहे हैं गाजर की एक टेस्टी सी यम्मी सी रेसिपी, जिसको आप गाजर का Cake, गाजर की मिल्क Cake या गाजर का हलवे का Cake, आप कुछ भी कहें, बहुत टेस्टी बहुत यम्मी बनेगी। तो ये देखिए गाइस, हमने गाजर अपनी धुल के साफ़ करके छील के कुकर में काट कर डाल दी है। ये एक कटोरी दूध हमने लिया हुआ है, इसको हम कर लेंगे बॉयल। तो करीब करीब तीन सीटियाँ लगा करके हम बॉयल करेंगे गाजर को, क्योंकि जैसे कि समझ आप सब जानते होंगे इस टाइम गाजर बहुत अच्छे से आ रही है, बहुत बहुत टेस्टी और मीठी गाजर मिलती है। तो इसमें आप रेड वाली गाजर या थोड़ा सा जो पीलेपन पर गाजर आती है, नारंगीपन पर, वो भी ले सकते हैं। तो ये देखिए गाइस, हमने अपनी गाजर बॉयल कर ली हैं, तीन सीटियाँ आ चुकी हैं। प्रेशर अपने आप निकलने दें, खुद ना ओपन करें। ये देखिए हम ना चाक वो चम्मच लगा करके हम देख रहे हैं तो हमारी पूरी गाजर कुक हो चुकी है अच्छे से। तो इसको अब ठंडा करेंगे और ग्राइंडर में ग्राइंड करेंगे। तो ये देख सकते हैं ठंडी हो चुकी है गाजर हमारी। इसको हम कर लेंगे ग्राइंड। और जैसा कि आप सब जानते हैं गाजर हमारे हेल्थ के लिए कितनी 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 अच्छी है, बच्चों के लिए भी बहुत अच्छी है। तो इसका जो Cake बनता है तो थोड़ा सा जेली फॉर्म में बनता है। जिनको जेली वाली मिठाई वगैरह नहीं अच्छी लगती तो उनके लिए तो ये बेस्ट है, नहीं अच्छा लगेगा। बट जिनको जेली बेस चीज़ें जैसे कराची हलवा वगैरह अच्छा लगता है तो उनको ये मिठाई बहुत अच्छी लगने वाली है। तो चलिए देखिए हमने ग्राइंड कर लिया है अपना। तो इसमें हम डाले एक कटोरी हमने आटा लिया है, उसका हम हाफ आटा ऐड करेंगे। ये हमारा चावल का आटा है, तो इसको हम मिक्स करेंगे और फेंट लेंगे, फिर से पीस लेंगे ग्राइंडर में। तो ये देख सकते हैं कंसिस्टेंसी हमारी देख सकते हैं हो चुकी है ऐसी। तो अब क्या करेंगे, अब हम चावल का आटा इसमें ऐड नहीं करेंगे, अब पहले हम डालेंगे चीनी। ये देखिए दो चम्मच के करीब चावल का आटा बच चुका है। तो हम देख सकते हैं कि एक कटोरी चावल के आटे में सिर्फ दो चम्मच हमने चावल का आटा बचाया है। और ये देखिए हमने जितना आटा लिया था उतनी ही हमने चीनी ले ली है, जो कि हम इसमें ऐड करेंगे। क्योंकि अब ये देखिए गाइस हमने ग्राइंड कर लिया है तो कुछ पतला सा लग रहा है, तो इसमें जो हमने आटा बचा के रखा था दो स्पून, हम वो भी ऐड कर देंगे। ये देखिए गाइस हमने वो ऐड कर दिया है आटा। इसमें दिखाना गाइस भूल गए हैं, उसके लिए सॉरी, क्योंकि क्लिप कट चुकी कट गई थी वहाँ पर की। तो ये देखिए थोड़ा सा आटा डालने की वजह से रंग हल्का सा डल हो गया था। इसमें हमने दो pinch food colour, red food colour add कर दिया, जिससे कि इसका थोड़ा जो Cake बनेगा हमारा वो Cake का कलर अच्छा है। तो ये देखिए एक हमने रखी हुई है कढ़ाई, उसमें हम डाल देंगे करीब करीब दो ग्लास पानी और इसको हम रखेंगे स्टैंड एक इसमें, और इसमें अच्छे से बॉयल आने देंगे। बॉयल जब आ जाएगा तब हम इसका यूज़ करेंगे।
ये देखिए गाइस, तब तक हम अपना थोड़ा सा ले लिया घी, क्योंकि ठंडी है तो इस समय घी जमा हुआ होता है, तो इसको हम पूरे Cake टिन में लगा लेंगे, अच्छे से ग्रीस कर लेंगे। और ग्रीस करने के, ये देखिए ग्रीस कर लिया है और अपना सारा बैटर हम इसमें डाल देंगे। तो आप देख सकते हैं बैटर की कंसिस्टेंसी जैसे हम Cake के लिए बनाते हैं बस उसी हिसाब से हमने कंसिस्टेंसी कर ली है बैटर की। ये देखिएगा इस, हम ऐसा टैप कर देंगे जिससे कि ये एकदम से बराबर हो जाएगा अच्छे से। तो ये देख सकते हैं अब हम पानी में अच्छे से स्टीम बनने लगी है, बॉयल हो चुका है, तो फ्लेम को करेंगे धीमा और अब हम अपनी Cake टिन को रखेंगे अच्छे से पकने के लिए, स्टीम के लिए। तो इसको हम अच्छे से रख करके कवर कर देंगे अच्छे से। ये देखिएगा लगभग लगभग तीस मिनट तक हम इसको रख देंगे स्टीम में पकने के लिए और फ्लेम को कर देंगे बिल्कुल धीमा। तो इसी तरह से बनाएंगे। तो आप देख सकते हैं गाइस तीस मिनट लगभग होने वाले हैं। ये देखिए गाइस तीस मिनट हो चुके हैं, तो हमारा कुक हो चुका है। तो इसको फ्लेम हमने कर दिया है बंद और इसको हम ये देख सकते हैं कितना अच्छे से हो गया है। तो इसको हम थोड़ी देर के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे और टच करके देख रहे हैं तो बिल्कुल सही है, चिपक नहीं रहा है। तो इसको हम ऐसे ही छोड़ देंगे। ये देखिए गाइस अब इसको डीमोल्ड करेंगे हम। यहाँ पर ठंडा हो चुका है, ये देखिए। और गाइस देख सकते हैं इसने बैटर ने अपना छोड़ दिया है बर्तन को अच्छे से। तो ये देखिए गाइस, गाइस इसको ना हम चाकू से स्क्रैप करेंगे और ना ही हम इसको टैप करेंगे। ये देख सकते हैं, और ये गारंटी है हमारी, ये ऐसे ही छूट जाएगा। तो देख सकिए, देखिएगा आगे चल के। ये देखिए एक प्लेट ली है हमने, अब इसको हम पलट देंगे और इसको हम टैप भी नहीं करेंगे और आपको दिखाएंगे कि हम ऐसे ही निकाल रहे हैं। ये देखिए निकल के कितना अच्छे से हमारा Cake बन गया है, जेली Cake. तो अब इसको हम रखेंगे अपना बराबर की ट्रे पर और इसको हम अपने मन चाहे आकार में कट करेंगे। तो इसको गाइस हम तिकोना काटेंगे। तो ये देख सकते हैं ऐसे पीसेस करके, जैसे हम पिज़्ज़ा के कट करते हैं उसी हिसाब से कट कर लेंगे। तो ये देखिए पीसेस बन चुके हैं हमारे। तो ये खाने में बहुत टेस्टी, बहुत हेल्दी है। जिनको जेली बेस पसंद है उनको ये बहुत ज़्यादा टेस्टी और अच्छा यम्मी लगेगा। तो गाइज़ अगर हमारी ये रेसिपी पसंद आई हो तो please like, subscribe and share करिएगा और अपने अपने एक्सपीरियंस कमेंट हमारे साथ शेयर करिएगा। और आप लोगों को मकर संक्रांति की बधाई, हैप्पी मकर संक्रांति और हैप्पी लोहड़ी। Thank you. मिलते हैं नेक्स्ट डे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। Bye bye.